नमस्कार मैं हूँ नीलू और क्या इरान एटम बंब बना चुका है? क्या इसका परीक्षण इरान करने वाला है? और किस तरह से अगर ये एटम बंब तयार हो जाता है तो क्या इसके परिणाम आगे दूरगामी देखने को मिल सकते हैं? मैंक कहा जा रहा है कि इरान ने एटम बंब बना लिया है इस तरह के खबरे आ रही है और बहुत जल्द इसका परिष्ण करने वाला है अब ऐसे में सवाल उड़ता है कि अगर ऐसा हो जाता है तो फिर इसके क्या परिणाम होगे? इरान के नुकलियर प्रोग्राम को लेकि यह बहुत बड़ी खबर है जिसका जिकर आप कर रही है एक रिपोर्ट उनाइटे निशन्स को सौपी है और साथ ही मुसाद और C.I.A. की तरफ से भी इस तरह की जानकारिया मिल रही है इस आई एक रिपोर्ट में बताया गया है क इरान के पास पिछले कुछ मेहनों में इरान ने अपने अपने नुकलियर प्रोग्राम को तीजी से आगे बढ़ाया है और करीब 164 kg यूरेनियम जो है जो की एंरिज़ फॉर्म में है यह अब इरान के पास है अचा निलू मैं यह बता दूँ आपको कि एक्सपर्स जैसा क इरान इस साल के अन्त तक झुद को नुकलियर स्टेट गोषित कर सकता है और यह भी कहा जा रहा है कि हो सकता है कि एरान किसी तरह का बड़ा हमला इसरेल पर करें उसके पहले खुद एक नुकलियर प्रिक्षण कर ले लेग तेखिए अगर इरान अगर नुकलियर टेस्ट क प्रिक्षण कर लेता है उसके बाद इस इलाके का पूरा समीकरन पूरी तेजी से बड़ जाएगा तो फिलहाल आई ए के तरफ से जो रिपोर्ट दी गई है इसमें जो एरान के युरेनियम को लेके जो रिपोर्ट से उसके मुताबिक यह कहा जा जा रहा है अचा यह मुसा जहां पर इरान ने अपना जो यह नुकलियर प्रोग्राम है और खासका युरेनियम को परिष्ट करने से जुड़ा जो प्रोग्राम है इसको जो है वो तेजी से आगे बढ़ा है तो देखिए अगर यह बात सही है एरान अगर नुकलियर खुद को गोशित करता है साथ दूसरी तरफ देखिए एरान के पास जो है वो ठीक ठाक स्थिर्क की है माना जाता है कीे करीब दो हजार किलोमीटर की मिजाइल चाहिए इरान को एगर तेल अवीव को निशाना बनाना चाहता है तो इस तरह की मिजाइल जो उमने पिछले एक वीडियो में जिकर कि ग अगर कभी ऐसा जरुवत पड़ती है तो अगर बताया जा जा रहा है कि रूस की तरफ से चीन की तरफ से और नॉर्थ कोरिया की तरफ से इरान को जो है वो बैलिस्टिक मिजाइल्स अल्रेडी सप्लाइड की जा चुकी है तो देखिए एक पूरे इलाके में एक बड़ा जो है एटम युद्ध की तरफ जो है कई बार ऐसा लगता है कि मामला आगे बढ़ सकता है और देखिए अमेरिका ने भी इसको काउंटर करने के लिए अपनी स्ट्राटेजी बना रखिये कि अगर कभी ऐसी सम्भावना बनती ह कि कोई बड़ा वर च्रिटता है और असमें ऐसी सम्मावना बन रही है कि कोई नुकलियर अटैक हो सकता है तो इसके लिए बता है कि अमेरिका का जो डियगो अउट्टरी और स्ट्राटेजिक बेस है यहां से जो है अमेरिका के बी टू बॉमबश यहां पे बड़ी संख्य करने में भी मतलब ये सक्षम होते हैं तो देखिए एक प्रकार से एरान का नुक्लियर प्रोग्राम उसको रोकने के लिए अमेरिका की कोशिश है लेकिन एक बात मैंका और है चुकि आप देखें ये सारी चीजे हो रहे हैं परमाणू बम का कहा जा रहा है कि अगर सफल परीक इसरेल के पीम ने जो है नेतनियाहू ने एक बड़ी बैठक बुलाई थी जिस बैठक में इस बारे में शर्चा की गई कि अगर आगे युद्ध की स्थिती बनती है और अगर हालात खराब होते हैं और अगर किसी तरह का कोई नुक्लियर अटैक होता है या किसी तरह का उपर तो क्या किया जाए तो इसको लेकर बताया जाता है कि बड़ी रणनीती इसरेल की तरफ से तयार की गई है अचा इसके अलावा एक बात और यह आ रही है कि जो खावने ही है इरान के सुप्रीम लीडर जो है इन्होंने भी अपने आर्मी के बड़े कमांडर्स के साथ एक बैठक की है और उसमें भी इरान की परमाडू नीती को लेकर बड़े विस्तार से चर्चा की गई तो देखिए कुल मिला के जो है चाहे इरान हो चाहे इसरेल हो दोनों इस न्यूक्लियर आसपेक्ट को लेके दोनों बड़े गंबीर हैं और आगे इसका क्या रूख लख जाओ की भई बहले इरान को हमला करने में देर हो रही है लेकिन हमला जब भी होगा बहत सटीक होगा तो दिकितने जो कुछ बैयान ऐसे हैं जो बहत चुंता करने वाले हैं की जब इरान अगर कहता है तो नहां भी इछे तो देखिए और पिल्कुल तुफ़ांसे पहल बाजी हो रही है यह बता रही है कि भले हो सकता है कि अभी इरान और इसरेल का सीधा युद्ध ना हो लेकिन आने वाले समय में यह जो आप कह रही है कि यह तुफान के पहले की शांती है तो हो सकता है वाकई आने वाले दिनों में अगर इरान इसरेल पर हमला करता है तो यह बहुत बड़ा warfare का रूप रे सकता है कि तरह से रहता है या फिर बीच में कहीं से हमले हो सकते हैं क्योंकि इस चीज़ की तद्दीक बिल्कुल नहीं की जा सकती है कि तीन दिनों के युद्ध विरा में क्या बिल्कुल वहां पर शान्ती रहेगी और क्या ये सीज़ फायर की तरफ आगे बढ़ा कई सारे सवाल और भी हैं आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर हमें लिक कर बताएं और हमारे साथ आप लगातार जुड़े रहें